आज जार्खन के इस बीर भूमी पर धर्ती आवा के इस भूमी पर और जार्खन के अस्थापन दिवस के सुबाउसर पर आज हमारे राज में आएवे आज इस महत्पून दिन में देश के प्रधानमंत्री आदन्य गरिनर मोदे जी आज हमारे साथ मंच पर उपस्तित है और समय भी बहुत संचिप्त है परधानमंत्री जी को आगे भी जाना है और यहां उपस्तित सभी आदन्य सम्मानित अथितिगन संचिप्त में बातों को रखना चाहूंगा और चुकि जारखंडे का आदिवासी बहुल राज है और मैं भी उसी समाज से भी आता हूं मुझे गर्भ है आदिवासी होने का और आज आपने पूरे देश को आज इस कारिकरम से जोड़ा है निश्चित रूप से भगवान विर्सा मुंडा इस राज का ही नहीं पूरे देश के ही भगवान आदिवासीों के हैं और वैसे भी पूरा जारखंड वीरों की धरती रही है चायो भर्गान विर्सा मुंडा हो, सीदू कानो हो, चान बहरो हो, फोलो जानो हो, तिलंगना खड़िया हो और आपने इसकी एक जलक हमारे विर्सा म्यूजियम में देखा भी थी और निश्चित रूप से आदिवासी समाज शदियों से अपनी हक अधिकार की लड़ाई लड़ता रहा है, चाहिए वो अंग्रेजों से हो, चाहिए वो महाजनों से हो आखरी व्यक्ति तक फासी में लटकने के लिए तैयार रहा है लेकिन दुर्भाई की बात है, इतिहास कारों ने आज तक हम आदिवासीयों को उचित जगह नहीं दिया आज यहाँ से प्रिमिटिव ट्राइब्स के लिए विशेष योजना की घोसना हुई है वो हमारे समाज के सबसे अधन्तियंत पिछड़ आदिवासी है और निश्चित रूप से हम सबों के लिए एक चौनोती है अगर वो प्रिमिटिव नहीं बचा तो अगली बार निश्चित रूप से हम प्रिमिटिव ट्राइब्स में आ जाएंगे और बहुत विचितरी बात है आज हम जहां चांद की और बढ़ने की तयारी कर रहे हैं पहुँच चुके है वहीं आज समाज के अंदर आदिवासी प्रिमिटिव ट्राइब्स पिछड़ी जाती अती पिछड़ी जाती स्वर्ण जाती अतियंत गरीब स्वर्ण जाती इस तरीके के जो अंतर दिख रहे हैं मुझे लगता है कि आज की इस यूग में भी इस अंतर को पढ़ जाना चाहिए था मैं एक आदिवासी राज कर नित्रुट कर रहा हूँ और आज जहां हम विकास के लाइन में खड़े अंतिम व्यक्ति की बात करते हैं मुझे लगा कि आज भी ये बात सिर्फ अगवारों में और कागजों में ही दिखती है लेकिन हम लोगों ने ये प्रियास किया है सरकार आपके द्वार के माध्यम से सरकार की आखे सरकार की आवाज राज के अंतिम व्यक्ति तक पहुँचे और हर एक व्यक्ति को विकास के कड़ियों से हम जोड़ें आप यहां आए और हमें पहुत और पूरी आसा है कि आज ये आदिवासी विकास के जो लक्ष है इसको हम राजियों में चाहे जारखंड हो चाहे पूरा देश हो आप पूरे देश के परदान मंत्री है और निश्चित रूप से जिस तरीके से आज इस कारिकरम को लेके पूरे देश को आपने जोड़ा है और ये निश्चित रूप से आज का ये आपका जो संदेश होगा ये आदिवासियों के लिए एक मील का पत्थर साबित हो और जारखन परदेश भी इसमें और बढ़ चड़ करके हिस्सा ले सके परदान मंत्री जी जारखन कई माइनों में बहुत महत्पूर्ण चीजों को लेकर आगे बढ़ा है चाहे खनी संपदा को लेके हो चाहे खिलाडियों को लेकर हो चाहे और किसी आनिय बिसाय को लेकर हो परदान मंत्री जी हम ये आगरा करना चाहेंगे कि यहाँ पर बड़े पहमाने पर आदिवासि जो जंगलों में बसते है वो बड़े पहमाने पर विस्तापीत का भी दंस जलना पड़ता है खनी संपधाओं को निकालने के लिए बड़े पहमाने पर आज से नहीं सौ सालों से इनका विस्तापन होता रहा है मैं आसा और उम्मीद करूँगा कि इस छेतर में भी बसने वाले जो लोग है उनके परती भी कोई विसेश ऐसी कार्योजना तयार की जाए जहां हमारे आदिवासी भाई अपने जल जंगल जमीन के साथ अपने आपको समगर विकास के कडियों में जोड सके हम और ज्यादा विसेश नहीं करना चाहेंगे आज आपको सुनने के लिए यहां हम लोग कत्रित हुए है और निश्चित रूप से आज उली हातों में आज पहली बार आप आए हैं हम लोग तो कई बार आ चुके हैं और इसी आसा उमीद के साथ कि कोई इस समाज को आगे मुखिधारा की और जोड़ेगा और आपने यह पहला प्रयास किया है इसके लिए मैं आपको कोटी कोटी धन्यवाद देते हुए अपनी बातों को समाद करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन जैजारकन जोहार